राहें कठिन तो हैं, मगर मगर। C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है ये श्रृंखला। इस श्रृंखला के अंतर्गत हम बात करते हैं उन विशेष हस्तियों से जो अनेक कठिनाइयों को पार करते हुए देश और समाज के लिए विशेष उपलब्धियों को प्राप्त करने में सफल हो सके और जो आज हम सबके लिए प्रेरणा का स्रोत हैं। साथियों, इस कड़ी में आज हमारे मेहमान हैं श्री निपुण मल्होत्रा। इन्होंने अपनी एक संस्था स्थापित की जो आज देश की एक प्रतिनिधि संस्था है। ये संस्था दिव्यांग लोगों की समस्याओं के निवारण के लिए अनेक कार्यक्रम चलाती है। इस कार्यक्रम में श्री निपुण से बात कर रही हैं डॉक्टर एरम खान। तो आइए सुनते हैं कार्यक्रम हौसलों का सफर और पैरों के निशान, भाग दो।
प्यारे श्रोताओं, आप सभी का स्वागत है। इस श्रृंखला जो कि हम मिस्टर निपुण मल्होत्रा के साथ कर रहे हैं, उनके साथ इस बातचीत को हम वापस जारी रखना चाहेंगे। आ, आज हम मिस्टर निपुण से उनके अचीवमेंट्स और उनकी विशेष उपलब्धियों के बारे में बात करेंगे। तो निपुण, आपने आ, क्या अचीव किया है लाइफ में? क्या कुछ और बातें हैं जो आप हमारे साथ शेयर करना चाहेंगे?
अ, मैं एक डिसेबिलिटी के साथ पैदा हुआ था। अ, उसके कारण मैं एक व्हीलचेयर पे हूँ। जो एक डिसेबल्ड लाइफ जी रहा है वो जो एक्सपीरियंसेस एक फाउंडेशन के साथ ला सकता है वो बहुत अलग होंगी कोई और इंसान अगर कोई फाउंडेशन जो डिसेबिलिटी पे फोकस करे उससे ज़्यादा।
हम्म।
तो मैं काफ़ी कॉर्पोरेट में जाके वर्कशॉप्स करता हूँ और स्पीचेस देता हूँ कि आप कैसे डिसेबल लोगों को और एम्प्लॉय कर सकते हो।
हम्म हम्म ओके।
उसके अलावा मैं एक नया कैंपेन अभी शुरू कर रहा हूँ जो, जो बेसिकली एक ऑनलाइन पोर्टल होएगा जो उन लोगों को कनेक्ट करेगा जिनको व्हीलचेयर चाहिए।
हम्म।
कि नहीं।
बहुत अच्छी सोच है आपकी ये। और हम लोग भी चाहते हैं कि इस सोच को आगे बढ़ाएँ और भारत के हर एक सरकारी बिल्डिंग में रैम्प्स हों और हर बिल्डिंग एक्सेसिबल हो फॉर ऑल द डिसेबल्ड.
हाँ जी। और मेरे ख्याल से ये एक जो चैलेंज है ये सरकार तो कर ही रही है अपनी सब रैम्स बिल्डिंग्स एटसेट्रा को एक्सेसिबल बना के। बट uh, मेरे ख्याल से प्राइवेट सेक्टर को भी ज़रूरी है आगे बढ़ना क्योंकि जैसे दुनिया आगे बढ़ रही है दुनिया और कैपिटलिस्ट हो रही है तो प्राइवेट सेक्टर का भी पावर और इन्फ्लुएंस हर जगह ज़्यादा बढ़ रहा है। तो अगर सब कंपनियाँ सब ऑफिस जब बन रही हो अगर वो एफर्ट बनाए कि उनकी बिल्डिंग ज़्यादा एक्सेसिबल बने अ, मेरे ख्याल से खाली जो डिसेबल लोग हैं उनका फ़ायदा नहीं होएगा पर बुज़ुर्ग लोगों का भी एक तो फ़ायदा होएगा क्योंकि उनकी रिक्वायरमेंट सेम है।
दूसरा, किसी को भी कोई टेम्प्रेरी इंजरी हो सकती है, किसी को पैर में फ्रैक्चर हो जाए, हाथ में फ्रैक्चर हो जाए, उनका कितना ज़्यादा फ़ायदा होएगा जब बिल्डिंग एक्सेसिबल बने। तो हम ये ना देखें कि खाली एक्सेसिबिलिटी के साथ डिसेबल लोगों का फ़ायदा हो रहा है, पर मेरे ख्याल से समाज समाज में सबका फ़ायदा होएगा अगर हम ऐसे कदम लें।
हम्म। अच्छा मैंने ये भी पढ़ा है आपके बारे में कि आपने इलेक्शन कमीशन और इंडियन रेलवेज़ को डिसेबल फ्रेंडली या एक्सेसिबल बनाने के लिए भी कुछ काम किया है।
हम्म।
वो क्या काम है वो भी मुझे बताइए।
इंडियन रेलवेज़ के साथ पिछले साल ही जब कमेटी सेटअप की थी रेलवेज़ को रिकन्स्ट्रक्ट करने के लिए, तो उस कमेटी को मैंने एक प्रेजेंटेशन दी थी कि कैसे रेलवेज़ और एक्सेसिबल बन पाएँ और दुनिया की बाकी रेलवे से क्या सीख के अपने आप को ज़्यादा डेवलप कर सकें।
हम्म हम्म।
और ऐसा टाइप का बदलाव लाने में तो बहुत टाइम लगता है। तो हम अभी अगर आप रेलवे स्टेशन जाओ तो वो वाला बदलाव आप शायद अभी ना देखो, पर रेलवे अब सोचने लग गई हैं कम से कम कि कैसे डिसेबल फ्रेंडली हुए। और मुझे पूरी उम्मीद है कि जो नए रेलवे स्टेशन है वो तो एक्सेसिबल होंगे ही, बट जो पुराने रेलवे स्टेशन है उनमें भी कदम लिए जाएँ कि वो पूरे एक्सेसिबल बने। और दूसरी बात जो इलेक्शन कमीशन की है और जो महाराष्ट्र इलेक्शंस हुई थी उसमें मेरी मदर ने एक रिपोर्ट दी थी उनको कि कैसे इलेक्शंस बूथ्स एक्सेसिबल बन पाए, और वो पहली बार थी कि इलेक्शन कमीशन सोच रही थी कि इलेक्शंस पूरी डिसेबल फ्रेंडली हुए। पर मैं आपको ये बात खुशी से बताना चाहूँगा कि आजकल इलेक्शन बूथ काफ़ी एक्सेसिबल होते हैं जहाँ भी होते हैं इलेक्शंस के लिए।
हम्म।
ये एक अलग बात है कि काफ़ी डिसेबल लोग पहुँच नहीं पाते बूथ तक, पर उसका उसकी अलग कहानी है कि मतलब रोड ट्रांसपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर एक्सेसिबल नहीं है या उनके खुद के परिवार उनको मौका नहीं दे रहे बाहर जाने का।
हाँ हाँ। हम्म।
वो वो तो एक बहुत बड़ी लड़ाई है और वो बहुत टाइम लगेगी, पर कम से कम इलेक्शन बूथ अब एक्सेसिबल होने लगे हैं, जो एक पहला कदम है।
वो अभी लड़नी बाकी है। यहाँ पे मैं आपसे ये भी जानना चाहूँगी कि फ्यूचर में आपका क्या प्लान है? आप क्या करना चाहेंगे अपनी इस फाउंडेशन के थ्रू या फिर आप जो गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस हैं, गवर्नमेंट बिल्डिंग्स हैं, उनके लिए जो आपने अब तक किया है उसको उस राह में क्या आगे बढ़ना चाहेंगे या आपका और क्या-क्या आपने सोचा है फ्यूचर में करने के लिए?
uh, मेरे ख्याल से मैं इसका आंसर थोड़ा अलग तरीके से देना चाहूँगा।
बिल्कुल दीजिए।
मैं इंस्टेड अब, अब इस देश के लिए अपना आपको विजन देना चाहूँगा। मेरे ख्याल से इस देश के लिए मेरा ये एक, एक ही विजन है कि चाहे जो भी इंसान होए, चाहे वो लड़का होए, लड़की होए, डिसेबल्ड होए, डिसेबल्ड ना होए, कोई भी कास्ट का, कोई भी कास्ट का होए, कोई भी सेक्सुअलिटी का होए, कोई भी इनकम ग्रुप का होए, उसको सेम मौके दिए जाएं दो स्पेशली दो चीज़ों में, हेल्थ में और एजुकेशन में कि वो आगे बढ़ पाए और एक इज़्ज़त वाली ज़िंदगी जी पाए। और स्पेशली जब डिसेबल्ड लोगों की एक बात है, उनके काफ़ी स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट्स भी होते हैं कि ये पूरी की जाए। तो मेरे ख्याल से मेरा यही रिक्वेस्ट है कि बहुत सरकार, प्राइवेट सेक्टर और समाज की सोच में ये बदलाव आए, आया जाए कि जब डिसेबल्ड बच्चा पैदा होए वो ये ना बोले कि ओहो ये एक बोझ है कि ये डिसेबल्ड चाइल्ड हो गया, या समाज क्या सोचेगी कि हमारा एक बच्चा है जो कोई डिसेबिलिटी के साथ पैदा हुआ है। पर वो बोले ठीक है वो ये नहीं कर सकता पर ये कर सकता है, और उसके साथ आगे बढ़े और उसको भी एक आम ज़िंदगी दी है।
हम्म।
और एक बच्चे पैदा होने की खुशी उतनी उतनी ही हो एक माँ बाप के लिए अगर वो डिसेबल्ड हो ना हो, क्योंकि उनको पता है कि देश उनके साथ है और उनको आगे बढ़ाएगा और वो बच्चे को आगे आगे लेके जाएगा कि नहीं।
समाज उनके साथ है। बहुत अच्छी सोच है आपकी ये। डिसेबल्ड लोगों के लिए काम करना अभी बहुत बाकी है। अभी सिर्फ शुरुआत की है हमने और अभी हमें बहुत आगे तक जाना है। हमें अपने पूरे देश को और दुनिया को डिसेबल्ड लोगों के लिए बहुत फ्रेंडली बनाना है। उन्हें बिल्कुल ये एहसास ना हो कि वो आम लोगों से हट के हैं। वो बिल्कुल बिल्कुल सभी उन चीज़ों को महसूस कर पाएँ, उन चीज़ों को हासिल कर पाएँ जो आम तौर से लोग हासिल कर पाते हैं। निपुण, मुझे ये बताइए, क्या लाइफ में आपका कोई रोल मॉडल है?
आई थिंक uh, मेरे पहले रोल मॉडल्स तो मेरे माँ बाप ही थे, और क्योंकि उनने मुझे ये सिखाया कि ज़िंदगी में जो भी तकलीफ़ आती है पहले उस तकलीफ़ को देखो, ज़्यादा आगे तक मत सोचो और उस तकलीफ़ को सॉल्व करो और आगे बढ़ो। उसके अलावा मेरे ख्याल से लाइफ में रोज़ नए रोल मॉडल्स मिलते हैं, क्योंकि जो हर हर एक इंसान की अपनी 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 अलग तकलीफ़ होती है। फ़र्क यही है कि मेरी तकलीफ़ दिखती है और दूसरों की तकलीफ़ दिखती नहीं है। तो मुझे पता है सब अपनी एक तकलीफ़ के साथ लड़ रहे हैं और आगे बढ़ रहे हैं। तो मेरे ख्याल से समाज में जो भी कुछ भी कोई भी कुछ भी कर रहा है और अगर हार नहीं मान रहा अपनी लाइफ से, वो मेरे लिए एक रोल मॉडल है।
वेरी गुड। मुझे भी बहुत इंस्पिरेशन मिली आपकी मदर के बारे में जान करके, क्योंकि वो एक ऐसी माँ हैं जिन्होंने आपको बहुत अच्छा अच्छे से पाला पोसा है और आपको ऐसी तरबियत दी है। तरबियत का मतलब है कि आपको इस तरह से आपका पालन पोषण किया है कि आप अपने जैसे लोगों के लिए ही नहीं बल्कि उन तमाम लोगों के लिए एक रोल मॉडल की तरह से उभरे हैं जो किसी डिसेबिलिटी से पीड़ित हैं या फिर एक आम ज़िंदगी जीते हैं। हम लोग क्या होता है कि लाइफ में थोड़ी सी भी परेशानी आती है, हताश निराश हो जाते हैं। हमें लगता है कि हमें हमारी लाइफ में तो अब कुछ नहीं बचा, फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं। लेकिन जब हम आप जैसे लोगों को देखते हैं तो लगता है कि हमें बहुत कुछ करना चाहिए अपने लिए भी और समाज के लिए भी, ताकि हम उन सभी प्रॉब्लम्स को दूर कर सकें जिनको हम दूर करने के काबिल हैं।
आप अपने फाउंडेशन के बारे में कुछ बताइए, आपका फोकस क्या है अभी के लिए, अभी के लिए फाउंडेशन के थ्रू या?
अभी अभी के लिए तो मेरा दो चीज़ों का फोकस है, जो मैंने बोला एक प्राइवेट सेक्टर ज़्यादा इंक्लूसिव किया जाए और दूसरा मैं जो ये online wheels for life portal जो शुरू कर रहा हूँ।
हम्म। हम्म
उसके अलावा मेरा फोकस यही है कि अगर कोई भी इंसान को मैं मिलूँ, I think मैं अपनी एक इंटरेक्शन के साथ उनको ये दिखा सकता हूँ कि एक इंसान विद डिसेबिलिटी भी एक नॉर्मल ह्यूमन बीइंग है।
हम्म आपके साथ ये इंटरव्यू भी हम लोगों ने इसीलिए प्लान किया कि हम चाहते थे कि दुनिया इस चीज़ को सुने और महसूस करे कि आ, हर इंसान अपने आप में यूनिक है, हर इंडिविजुअल अपने आप में एक शख्सियत है आ, जो उतनी ही अहमियत रखता है जितना कि कोई दूसरा इंसान।
हाँ जी।
और अहमियत इस मामले में कि एक इंसान दूसरों के लिए किस हद तक कामयाबी से आ, काम कर पा रहा है।
हाँ जी।
तो आ, मैं उम्मीद करती हूँ कि इस इंटरव्यू से बहुत से लोगों को Inspiration मिलेगी और आ, उन सभी बच्चों को जो कहीं ना कहीं किसी डिसेबिलिटी से जूझ रहे हैं उनको बहुत हौसला मिलेगा।
Thank you.
और इंटरव्यू को ख़त्म करने के पहले मैं एक अगेन एक शेर पढ़ना चाहूँगी। मुझे शेर पढ़ना अच्छा लगता है।
बड़े सुंदर शेर बोलते हैं आप तो, हमें सुनने भी मज़ा आता है।
<laughs> शुक्रिया। आ, मैं अकेला ही चला था जानिबे मंजिल मगर लोग साथ आते गए और कारवां बनता गया। तो प्यारे साथियों, आज हमने बात की निपुण मल्होत्रा जी के साथ। आ, मुझे उनके साथ बात करके बहुत अच्छा लगा और मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को भी ये इंटरव्यू या एक तरह से कह सकते हैं इस ये बातचीत पसंद आई होगी। आ, मुझे बहुत खुशी है कि निपुण जी ने अपने अनुभव, अपनी ज़िंदगी की जो तमाम उन्होंने एक्सपीरियंसेस किए हैं उनको हमारे साथ शेयर किया और मैं ये उम्मीद करती हूँ कि उनके अनुभव हमें अपनी ज़िंदगी में कुछ बदलाव लाने के लिए मजबूर कर देंगे। तो मैं चाहूँगी कि निपुण की ज़िंदगी के इन इंसिडेंट्स को याद रखते हुए हम लोग अपनी ज़िंदगियों को बेहतर बना सकें। बहुत बहुत शुक्रिया।
समाज की सोच में ये बदलाव आए, आया जाए कि जब डिसेबल्ड बच्चा पैदा हुए वो ये ना बोले कि ओहो ये एक बोझ है कि ये डिसेबल्ड चाइल्ड हो गया, या समाज क्या सोचेगी कि हमारा एक बच्चा है जो कोई डिसेबिलिटी के साथ पैदा हुआ है, पर वो बोले ठीक है वो ये नहीं कर सकता पर ये कर सकता है, और उसके साथ आगे बढ़े और एक बच्चे पैदा होने की खुशी उतनी उतनी ही हो एक माँ बाप के लिए अगर वो डिसेबल्ड हो ना हो, क्योंकि उनको पता है कि देश उनके साथ है और उनको आगे बढ़ाएगा और समाज में जो भी कुछ भी कोई भी कुछ भी कर रहा है और अगर हार नहीं मान रहा अपनी लाइफ से, वो मेरे लिए एक रोल मॉडल है।
हौसलों का सफ़र और पैरों के निशान, भाग दो। अभी आप सुन रहे थे ये कार्यक्रम। कार्यक्रम संयोजन डॉक्टर एरम खान, ध्वन्यांकन बटी लैंगलिंगडो, निर्माण सहयोग मयंक थपलियाल, निर्माण एवं निर्देशन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi.